आज इन कड़वे करेलों को ऐसा टेस्ट देंगे कि ये कड़वे ना कर रहकर टेस्टी और बहुत ही चटपटे और मज़ेदार हो जाएँगे। ऐसी रेसिपी बनेगी कि जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी और बनाने में उतनी ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो hello friends, yummy food and recipes में आपका स्वागत है, जहाँ बनती है हेल्दी एंड डिलीशियस रेसिपीज़। तो देखिए, आज मेरे पास ये करेले हैं। इन करेलों की मैं एक ऐसी सब्ज़ी बनाऊंगी जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इन करेलों को छील लेते हैं। ऊपर का छिलका बिल्कुल अच्छे से इसे छील देंगे, जिससे ऊपर की जो जो कांटे वाली परत है ना, वो बिल्कुल हट जाए। उसे इस तरह से हम छीलेंगे। देखिए, सारे करेले मैंने छील करके रेडी कर लिए हैं। अब क्या करूँगी, इसके बीच में चाकू से एक चीरा लगाऊँगी। बस इसे पूरी तरह आर पार नहीं करना है, एक चीरा लगाना है और अंदर के पार्ट को, जो अंदर में जो बीज और इसका जो पल्प है, उसे गोद करके पूरा निकाल लेना है। या तो आप चाकू से या फिर चम्मच से किसी से भी आप निकाल सकते हैं। चम्मच के पिछले हिस्से से निकालने से चोट लगने का डर नहीं रहता है। तो इस तरह से ये सारे जो करेले हैं, इनको मैंने अंदर से खोखला कर लिया है। ये देखिए, अब अंदर में इसमें कुछ भी नहीं है, बिल्कुल खोखले हैं ये। तो अब मैं क्या करूँगी, इसमें डालूँगी बहुत सारा पानी और एक चम्मच के लगभग नमक। नमक डालने से करेले का कड़वापन पानी में निकल जाता है और डाल करके फिर इसे मैंने पाँच से दस मिनट के लिए छोड़ दिया है। और फिर वापस से अब मैं इसे पानी में, देखिए इसका पानी कितना हरा हो गया है। तो ये जितना भी कड़वापन था इसमें निकल गया। अब इसे अच्छे से निचोड़ते हुए, इसका पानी को निचोड़ते हुए हम निकाल लेंगे, क्योंकि ये अंदर से खाली है तो पानी इसमें अंदर में भर जाता है। तो इसे ऐसे दबा करके निचोड़ेंगे तो सारा पानी बाहर की ओर निकल जाएगा। अब इसको फिर से हम एक बार साफ पानी में धो लेंगे। और फिर उसी तरह से इसे पूरी निचोड़ते हुए हम इसका पानी निकाल लेंगे। तो अब इसके लिए एक स्टफिंग तैयार करते हैं। स्टफिंग तैयार करने के लिए मैंने लिया है चना का सत्तू तीन चम्मच के लगभग। वज़न से देखेंगे तो ये लगभग पचास ग्राम के करीब है। अब इसमें मसाले ऐड करते हैं। मसाले में मैंने आधे चम्मच अजवाइन, वन फोर टीस्पून काला जीरा, थोड़ी सी सौंफ, आधे चम्मच के लगभग दरदरी कुटी हुई सौंफ, थोड़ा सा गरम मसाला और एक चम्मच के लगभग अमचूर पाउडर डाल दिया है।
अब हम इसमें डालेंगे वन फोर टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग जितने करेले हैं उसके हिसाब से हम नमक डाल देंगे। और साथ में अब हम मैं डाल रही हूँ जो हमारे घर में आम का अचार रहता है या फिर मिक्स अचार रहता है, उसमें का दो चम्मच के लगभग मसाला मैं डाल रही हूँ। मसाले से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है और एकदम अचारी फ्लेवर आता है। तो अब हम इस मसाले को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके पहले मैंने इसमें दो हरी मिर्च और दो चम्मच के लगभग ही प्याज को बारीक काट करके इसमें डाल दिया है। इसे आप स्किप भी कर सकते हैं, प्याज ऑप्शनल है, आप इसे छोड़ सकते हैं। तो अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी क्योंकि ये सूखा लग रहा है। अगर इसी तरह से अगर गीला हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर सूखा लगे तो थोड़ा सा पानी डाल करके इस मसाले को अच्छे से थोड़ा गीला गीला हम बना लेंगे। बिल्कुल इस तरह का कि जो अंदर में जब हम इसे स्टफ़ करें तो ये बाहर की ओर ना निकले। ये देखिए हमारा मसाला बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब एक स्पून की हेल्प से हम करेले को बीच में उंगली से फैलाते हुए इसके बीच में पूरी अच्छे से मसाले को दबा दबा करके भरेंगे। पहले इसमें थोड़ा भर करके फिर इसे हम अच्छे से दबा लेंगे और फिर इसमें जो भी अगर स्पेस रहेगी, जितना इसमें खाली स्पेस है उसके हिसाब से मसाला हम भर देंगे। और मसाला भरने के बाद उंगली से दबाते हुए इसे साइड का जो किनारा है दोनों तरफ का पकड़ के इसे दबा देंगे। इसे दबाते हुए देखिए बिल्कुल मैंने पैक कर दिया है ताकि मसाला बाहर की ओर ना निकले। बस इसी तरह से हमें अपने सारे करेले की स्टफ़ कर लेना। देखिए हमारे सारे करेले स्टफ़ हो गए और अब मैंने कपड़े सिलने वाला सूता लिया है और उस सूते से इसको टाइट करके बांध दिया है ताकि ये मसाला जब हम तेल में इसे फ्राई करें तो ये ना निकले। तो बस इसी तरह से आप भी सभी करेलों को इसको अच्छे से बांध दीजिए। टाइट हम इसे एकदम अच्छे से टानते हुए टाइट करके बांधना है और फिर इसे हम सारे करेले इसी तरह से हम बांध करके इसको रेडी कर लेंगे। आप इसकी टेंशन ना लीजिए क्योंकि ये सूता जो भी है पकने के बाद ये अच्छे से खुल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी, किसी खाने में कोई परेशानी आएगी। तो अब मैंने चढ़ा दी है गैस पर कढ़ाई। कढ़ाई जब गर्म हो जाएगी तो इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। आप सरसों के तेल की जगह मूंगफली या फिर रिफाइन ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। ये दो चम्मच मैंने तेल डाल दिया है और अब तेल गर्म हो जाए तो फिर आगे का प्रोसेस शुरू करते हैं। ये तेल देखिए अच्छे से गर्म हो गया है। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा जीरा, वन फोर टीस्पून जीरा। जब जीरा अच्छे से चटक जाएगा तो इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधे चम्मच के लगभग सौंफ। सौंफ के दाने का फ्लेवर करेले में बहुत अच्छा आता है, वो इसके कड़वेपन को भी दूर करता है और जो हमने अचार का मसाला डाला है ना, उससे इसमें एक चटपटापन अचार वाला फ्लेवर आ जाएगा। तो बस अब इन सभी कला करेलों को हम कढ़ाई में अच्छे से असेंबल कर देंगे और एक बार हल्का सा स्टर करेंगे अच्छे से ताकि तेल चारों तरफ इसमें लग जाए।
और अब इसे ढक करके हम 10 से 15 मिनट इसे पकाएँगे। बीच-बीच में इसका ढक्कन हटा करके इसे दो से तीन बार हम इस तरह से चलाएँगे। जब एक साइड से सिक जाए तो फिर इसे इस तरह से हम टर्न कर देंगे और उसकी दूसरी साइड को भी इसी तरह से ढक देंगे तो वो दूसरी साइड भी अच्छे से सिक जाएगी। बस इसी तरह से करेलों को उलटते पुलटते हुए हमें 10 से 15 मिनट तक सेक लेना है। तो इससे क्या होगा कि ये अच्छे से सीज भी जाएँगे, उबल उबल बॉयल भी हो जाएँगे और अच्छे से चारों तरफ में इसमें कलर भी बहुत अच्छा आ जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं ये करेलों में कितने अच्छे सा कलर आ गया है, बिल्कुल एकदम गोल्डन ब्राउन टाइप के कलर आ गए। देखिए कितने अच्छे सिके हुए लग रहे हैं। तो ये लगभग ऑलमोस्ट रेडी हो चुके हैं। ये देखिए आप इन करेलों को देखिए कितने क्रिस्पी लग रहे हैं। तो अब मेरे पास थोड़ा सा इसका जो मैंने स्टफिंग के समय मसाला था वो थोड़ा मेरा बच गया था, तो मैंने इस स्टफिंग वाले मसाले को इसमें डाल दिया है। तो जो तेल था ना वो सारा इसमें एब्जॉर्ब हो गया। आप अगर स्टफिंग ना बचती है तो आप ऐसे भी इसे निकाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मेरी थोड़ी सी बच गई थी तो मैंने डाल दिया, तो वो स्टफिंग इसमें अच्छे से कोट हो गई। आप भी अगर बनाएं तो थोड़ी स्टफिंग बचा लेंगे तो बाद में क्या होगा कि मसाले के ऊपर एक अच्छी सी करेले के ऊपर कोटिंग आ जाएगी मसाले की। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमने इसमें सूता बांधा था ना, वो सूता को हम इसमें से खोल कर अलग कर देंगे। ये देखिए बिल्कुल कितनी आसानी से हल्का सा हम इसे खींचते जाएंगे और ये सूता खुलता जाएगा। ये देखिए ये बिल्कुल सूता खुल गया। इसी तरह से हम सारे करेलों के सूते को अलग कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे अचारी करेले बिल्कुल रेडी हैं। आप इसे बनाइए और मुझे भी कमेंट करके बताइए कि कैसे बने हैं। और रेसिपी अगर अच्छी लगे तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर करिए और साथ में फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। और अगर इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें।